कौन थे राजा निमि? कैसे उनमें इतनी शक्ति आई कि वे सबसे शक्तिशाली ऋषि महर्षि वशिष्ठ को श्राप देने में सक्षम हो गए? क्या कहानी है महर्षि वशिष्ठ और निमि की? कैसे दोनों ने एक दूसरे को श्राप दिया और क्या परिणाम निकला उनके द्वारा एक दूसरे को दिए हुए उन श्रापों का? यह कथा बड़ी ही रोचक है, जिसमें कई रहस्य भी जुड़े हैं। तो इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। OM GANPATAYE चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक अवश्य करें। इससे हमें और भी अच्छा कार्य करने की प्रेरणा मिलती है। राजा इक्ष्वाकु के बारहवें पुत्र राजा निमि थे, जो बड़े पराक्रमी थे और उनकी धर्म में पूर्ण निष्ठा थी। उन्होंने ब्राह्मणों के हित के लिए गौतम मुनि के आश्रम के समीप जयंतपुर नाम का एक नगर बसाया। उनके मन में एक बार ये राजसी बुद्धि उत्पन्न हुई कि बहुत समय तक चलने वाले और विपुल दक्षिणा वाले यज्ञ के द्वारा आराधना करूं। तब राजा ने यज्ञ कार्य के लिए अपने पिता इक्ष्वाकु से आज्ञा लेकर महात्माओं के कथनानुसार समस्त यज्ञ सामग्री एकत्रित करवाई। इसके बाद राजा ने भृगु, अंगिरा, वामदेव, गौतम, वशिष्ठ, पुलस्त्य, ऋचि और क्रतु इन सर्वज्ञ वेद में पारंगत तपस्वियों को आमंत्रित किया। समस्त सामग्री एकत्रित कर राजा ने अपने गुरु वशिष्ठ से कहा, हे मुनिश्रेष्ठ, मैं यज्ञ कराना चाहता हूँ, अतः यज्ञ कराने की कृपा करें। मैंने समस्त यज्ञ सामग्री मंगवा ली है और उसका संस्कार भी करवा लिया है। मेरा विचार है कि मैं पांच हजार वर्ष के लिए यज्ञ दीक्षा ग्रहण कर लूं। निमि की ये बात सुनकर वशिष्ठ जी ने राजा से कहा, हे नृपश्रेष्ठ, मैं इंद्र के द्वारा यज्ञ के लिए पहले ही वर्ण कर लिया गया हूँ। इंद्र पराशक्ति के प्रीत्यर्थ यज्ञ करवाने के लिए तत्पर हैं और देवेंद्र ने पांच सौ वर्ष तक चलने वाले यज्ञ की दीक्षा ले ली है। राजन, तब तक आप यज्ञ सामग्रियों की रक्षा करें। इंद्र के यज्ञ के पूर्ण हो जाने पर मैं आ जाऊंगा, तब तक आप सम्यक प्रतीक्षा करें। राजा बोले, हे गुरुदेव, मैंने यज्ञ के लिए दूसरे बहुत से मुनियों को निमंत्रित कर दिया है। यह आपके लिए उचित नहीं है जो कि लोभ से आप मेरा यज्ञ छोड़कर अन्यत्र जा रहे हैं। राजा के इस प्रकार रोकने पर भी वे गुरु वशिष्ठ इंद्र के यज्ञ में चले गए। राजा ने भी उदास होकर गौतम ऋषि का पूजन किया और उन्हें अपना आचार्य बनाकर उन्होंने समुद्र के निकट यज्ञ किया। निमि ने उन पांच हजार वर्ष वाले यज्ञ की दीक्षा ली और ऋत्विजों को उनके इच्छानुसार धन और गौ प्रदान करके उनकी पूजा की, जिससे वे बहुत प्रसन्न हुए। इंद्र के पांच सौ वर्ष वाले यज्ञ के समाप्त होने पर वशिष्ठ जी राजा के यज्ञ को देखने की इच्छा से आए और आकर के राजा के दर्शन के लिए वहां रुके रहे। उस समय राजा निमि गहरी नींद में सोए थे। सेवकों ने उन्हें नहीं जगाया, जिससे वे राजा मुनि के पास ना आ सके। तब अपमान के कारण वशिष्ठ जी को क्रोध आया और उन मुनि ने राजा को श्राप दे दिया और बोले, मूर्ख, मेरे द्वारा मना किए जाने पर भी तुम मुझ गुरु का त्याग करके दूसरे को अपना गुरु बनाकर शक्ति के अभिमान में मेरी अवहेलना करके यज्ञ में दीक्षित हो गए हो।
हे राजन, तुम्हारा ये शरीर नष्ट हो जाए और तुम विदेह हो जाओ। राजा के सेवकों ने शीघ्रता से जाकर राजा को जगाया और उन्हें बताया कि मुनि वशिष्ठ बहुत क्रोधित हो गए हैं। तब उन कुपित मुनि के पास आकर राजा ने कहा, हे धर्मज्ञ, इसमें मेरा दोष नहीं है। आप ही लोभ के वशीभूत होकर मेरे बार बार अनुरोध करने पर भी मुझ जजमान को छोड़कर चले गए। धर्म के इस सिद्धांत को जानते हुए भी ऐसा निंदित कर्म करके आपको लज्जा नहीं आ रही है। आप तो साक्षात ब्रह्मा जी के पुत्र और वेद वेदांगों के सर्व सर्वश्रेष्ठ ज्ञाता हैं, तो भी आप अपना दोष मुझमें आरोपित करके आप मुझे व्यर्थ ही श्राप देना चाहते हैं। सज्जनों को चाहिए कि क्रोध का त्याग करते, क्योंकि ये चंडाल से भी अधिक दूषित है। क्रोध में आपने मुझे व्यर्थ ही श्राप दे दिया है, अतः आपकी भी ये क्रोध युक्त देह आज ही नष्ट हो जाए। इस प्रकार राजा के द्वारा मुनि और मुनि के द्वारा राजा श्रापित हो गए और दोनों एक दूसरे से श्राप पाकर बहुत दुखी हुए। तब वशिष्ठ जी अत्यधिक चिंतातुर होकर ब्रह्मा जी की शरण में गए और श्राप के विषय में उनसे निवेदन किया। वशिष्ठ जी बोले, हे पिताजी, राजा निमि ने मुझे श्राप दे दिया है कि तुम्हारा ये शरीर आज ही नष्ट हो जाए। इस समय आप मुझे ये बताएँ कि दूसरे शरीर की प्राप्ति में मेरा पिता कौन होंगे? पिताजी, दूसरी देह से संबंध होने पर भी मेरी स्थिति पूर्ववत ही रहे। इस शरीर में जैसा ज्ञान है वैसा ही उस शरीर में भी रहे। हे महाराज, आप समर्थ हैं, मुझ पर कृपा करने योग्य हैं। ब्रह्मा जी अपने पुत्र से बोले, तुम मित्रा वरुण के तेज हो, अतः इन्हीं में प्रवेश करके स्थिर हो जाओ। कुछ समय बाद तुम उन्हीं से अयोनिज पुत्र के रूप में प्रकट होगे। इस प्रकार पुनः शरीर प्राप्त करके तुम धर्मनिष्ठ, वेदवेता, सर्वज्ञ और सबके द्वारा पूजित होगे। तदंतर वशिष्ठ जी ने अपने उत्तम देह का त्याग करके मित्र और वरुण के शरीर में जीवांश रूप से प्रवेश किया। आगे चलकर मित्र और वरुण के तेज से दो ऋषि श्रेष्ठ तपस्वी प्रकट हुए। उनमें पहले अगस्त थे और दूसरे वशिष्ठ थे। महातेजस्वी अगस्त बाल्यावस्था में ही वन में चले गए और महाराज इक्ष्वाकु ने अपने पुरोहित के रूप में दूसरे बालक वशिष्ठ को वरण कर लिया। अब जानते हैं कि राजा निमि के साथ क्या हुआ। जब वशिष्ठ जी ने श्राप दिया तो राजा के द्वारा यज्ञ में वरण किए गए ब्राह्मण और ऋत्विज विचार करने लगे। वे बोले, ये धर्मनिष्ठ राजा श्राप से दग्ध हो गए हैं और यज्ञ भी अपूर्ण ही रह गया है। ऐसे में हम सबको क्या करना चाहिए? अब हम क्या करें? ये तो विपरीत कार्य हो गया। तब उन महात्मा राजा की देह को ऋत्विजों ने अनेक प्रकार के मंत्रों से सुरक्षित रखा। उनकी श्वास मंद गति से चल रही थी। मंत्र शक्ति से उनकी निर्विकार आत्मा को देह में प्रतिष्ठित करके ऋत्विजों ने उसे अनेक प्रकार के गंध, माल्य आदि से सुपूजित कर रखा था। यज्ञ संपूर्ण होने पर वहां सभी देवगण आए। ऋत्विजों ने उन सब की स्तुति की, जिससे वे बहुत प्रसन्न हुए। मुनियों के द्वारा राजा के विषय में समस्त बातों को जान लेने पर देवताओं ने कहा, प्रसन्न है, वर मांगिए। इस यज्ञ के कारण आपको श्रेष्ठ जन्म प्राप्त हो सकता है। देव शरीर, मनुष्य शरीर अथवा आपके मन में जो भी इच्छा हो उसे आप प्राप्त कर सकते हैं। जैसा कि आपके पुरोहित वशिष्ठ गर्वयुक्त होकर मृत्यु लोक में सुखपूर्वक रह रहे हैं। उनके ऐसा कहने पर निमि की आत्मा ने उनसे कहा कि श्रेष्ठ देवगण, सर्वदा विनष्ट होने वाली इस देह में रहने की मेरी इच्छा नहीं है। संपूर्ण प्राणियों की दृष्टि में मेरा निवास हो, जिससे मैं वायु रूप होकर समस्त प्राणियों के नेत्रों में विचरण करूं। उनके ऐसा कहे जाने पर देवताओं ने निमि की आत्मा से कहा, महाराज, आप कल्याणकारिणी भगवती की आराधना कीजिए। आपके इस यज्ञ से प्रसन्न होकर वे आपका अभीष्ट अवश्य पूर्ण करेंगी। देवताओं के ऐसा कहने पर उन्होंने अनेक प्रकार के दिव्य स्रोतों द्वारा भक्ति पूर्वक देवी की प्रार्थना की और तब प्रसन्न होकर देवी ने उन्हें साक्षात दर्शन दिए। तब राजा ने वर मांगा कि आप मुझे ये विमल ज्ञान दीजिए जिससे मोक्ष प्राप्त हो जाए तथा समस्त प्राणियों के नेत्रों में मेरा निवास हो जाए। तब प्रसन्न हुई देवेश्वरी जगदम्बा ने कहा, तुम्हें विमल ज्ञान प्राप्त होगा, परंतु अभी तुम्हारा प्रारब्ध शेष है। समस्त प्राणियों के नेत्रों में तुम्हारा भी निवास होगा। तुम्हारे कारण ही प्राणियों के नेत्रों में पलक गिराने की शक्ति होगी। तुम्हारे निवास के कारण ही मनुष्य, पशु तथा पक्षी निमिष यानी पलक गिराने वाले तथा देवता अनिमिष यानी पलक ना गिराने वाले होंगे। इस प्रकार उन राजा को वर देकर वे श्री वरदायिनी भगवती वहीं अंतर्ध्यान हो गई। जय माँ भगवती। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परमपिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।